सिम्डेगा जिला मुख्याले स्थित कोर्ट ग्राउंड में ज्ञारखन लोगतांतुर क्रांतिकारी मोच्छा के सुप्रीमो चाइगर जैराम महतो ने कहा कि जिस उम्मीद और विश्वास के साथ लंबी लड़ाई के बाद ज्ञारखन हमें अलग राज मिला था ठीक उसके विपरीत वर्तमान में बैठी हेमन सोरेन की सरकार ने काम किया है जिसकी वज़ा से यहां के युवाओं का हक और अधिकार छिन कर बहारी लोगों को नौकरी देने का काम किया जा रहा है बदलाव संकल पियात्रा के दौरान लोगों को संबोधित करते हुए कहा कि भगवान बुदू भगत तेलंगा खडिया ने जल जंगल जमीन की लड़ाई के लिए अपने प्राणों किया होती दी उसके बावजूद भी यहां के राजी की मुक्मंत्री खुद सी एंटी एस पी थी लेक्ट का उलंगन करते हुए अपने गाउं शेत्र से दूर दुमका बोकारो और राची में जगा जगा पर जमीन ले रहे हैं जबकि आदिवासीओं के नियम के तहत थानग शेत्र से बाहर जमीन लेना नियम नहीं है आज राजी की खनिच संपदा पर लूट मची है बाहरी लोग यहां पर कब्जा कर रहे हैं सरकारी नौक्रियों में खतियान आधार सिर्फ सत्ता के भूके हैं जारकन एक बड़ा भूभाग है जहां पर खनिस संपदा सरकारी नौकरी हमारी फसल के समान है कालो खलकों की बोलबा से रिपोर्ट चालां धुर्त किसम के लोग हम वह किसी परदेश को लुट से आएंगे किसी देश से आएंगे हमारी जमीनों को लूट कर शले जाएंगे नहीं तो अधिगरिद कर लेंगे तो वही समस्या है तो पिर देश्मी तब्ता मंता है तो सबसे पहले पोमिशी बंती है कि राज कमू प्रच्छ को पिलिवासी कोन होगा विहार रहे, बंगाल रहे, उृटिसा रहे, च्हतितगड रहे या फिर तलंगना तमिलनाडू या करनाटक रहे, या महराश चैनल या गुजरात रहे अपने बदन पे लाठिया भाँज़ रहों तिक यह क्यों ज्या प्रिया रही है यह होगा है जैसे की लगतार जृर्खंड में फिर से कहा जा रहा है कि हैमंसौरइन पाम टांक समाइस को दी है है इसको किस नजर शैंट सी मommen ahí कि अगर सम्मान के तहट आया तो स्वागत होता लेकिन समय तूची तो नहीं है यह खेती बारी का दिन था और खेती बारी का दिन जहां उनको तीन घंटा चार घंटा खेतों में बात करना चाहे था वहां आप उन्हें परग्या केंदर में और साइबर केफे में उलजा के